जय हिंद दोस्तों, जो स्टूडेंट क्लास टेंथ के हैं, बिहार बोर्ड matric परीक्षा 2022 में एग्ज़ाम देने वाले हैं, उनके लिए बिहार बोर्ड के तरफ से न्यूज़ निकल कर आया है और क्या जानकारी बिहार बोर्ड के द्वारा निकल कर आया है उसके बारे में जानकारी हासिल करेंगे। देखिए, बिहार बोर्ड matric परीक्षा में हर प्रश्न पत्र पर रहेगा विषय कोड पैटर्न जारी और इस वीडियो में हम यह भी जानेंगे कि आपका जो क्वेश्चन पेपर रहेगा वह क्वेश्चन पेपर किन किन सेक्शन में बटा रहेगा और आपको प्रत्येक जो खंड है उसका प्रश्न का उत्तर देना अनिवार्य रहेगा, नहीं तो आपका नंबर कट जाएगा। इसके बारे में भी जानकारी हासिल करेंगे और सामाजिक विज्ञान विज्ञान का क्या विषय कोड रहेगा इसके बारे में भी जानकारी हासिल करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, नए नए अपडेट जो निकल कर आ रहा है वो हम आपको बताते रहेंगे ताकि आपको एग्ज़ाम के समय कोई गलती ना हो सके। देखिए, बिहार बोर्ड matric परीक्षा में हर प्रश्न पत्र पर रहेगा विषय कोड पैटर्न जारी कर दिया गया है। देखिए क्या है इसमें न्यूज। बिहार बोर्ड ने इस बार matric के सभी विषयों के प्रश्न पत्र पर विषय कोड दिया है। मतलब ये कि आपका जो प्रश्न पत्र रहेगा, क्वेश्चन पेपर रहेगा, उस पर विषय कोड कोड जो होगा, जैसे सामाजिक विज्ञान है, विज्ञान है, तो किसी पर 112 रहेगा तो किसी पर 211 रहेगा। तो ये अपने अपने विषय का विषय कोड होता है, ठीक है। तो विषय कोड को छात्रों को OMR और उत्तर पुस्तिका पर लिखना होगा। इसी इसी जो OMR पर आपको आंसर शीट जो होता है OMR, आपके पास तीन कागज होंगे मेनली। एक होगा क्वेश्चन पेपर होंगे और आपका एक OMR होगा और एक होगा आंसर शीट होगा। तो क्वेश्चन पेपर पर जो भी कोड होगा, सब्जेक्ट कोड होगा, इसको बोलते हैं सब्जेक्ट कोड, SC बोलते हैं। इस सब्जेक्ट कोड को आपको इस पे भी लिखना होगा, मतलब आंसर शीट पर भी लिखना होगा और OMR sheet पर भी लिखना होता है, ठीक है। तो सब्जेक्ट कोड को दोनों पेपर पे आपको लिखना रहेगा, ये जानकारी दी जा रही है। फिर क्या है कि छात्र जो है, छात्र से विषय कोड लिखने में किसी तरीके की चूक ना हो जाए, इसके लिए जो बोर्ड द्वारा विषय कोड दिया जाएगा, मतलब कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है उसके ऊपर ही आपका विषय कोड दिया रहेगा और आपको आंसर शीट और OMR पर विषय कोड लिख देना है ताकि कोई गलती ना हो सके। जैसे मान लीजिए कि सामाजिक विज्ञान का विषय कोड 211 आपका लिखा रहेगा, जो लिखा रहेगा आपको आंसर शीट और OMR sheet दोनों पर आपको लिख देना है। फिर है देखिए, विज्ञान का विषय कोड 112 है तो 112 आपको लिख देना है, आंसर शीट OMR दोनों पर लिख देना है। तो ये आपको लिखना ज़रूरी है, नहीं तो आपके नंबर कट जाएंगे, क्वेश्चन पेपर आपका आ, नहीं जा पाएगा बिहार बोर्ड को, ठीक है। तो देखिए, हर प्रश्न पत्र में तीन सेक्शन होंगे, मतलब कि जो प्रश्न पत्र में जो तीन सेक्शन होंगे, तीन सेक्शन में क्या है, जैसे मान लीजिए कि एक ऑब्जेक्टिव का होगा, एक लघु उत्तरीय का होगा और एक दीर्घ उत्तरीय का होगा। तो ऑब्जेक्टिव, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आंसर और लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आंसर, ये तीन पार्ट में बटे रहेंगे। ये 50 मार्क्स का रहेगा, ये भी 50 मार्क्स का रहेगा, 100 मार्क्स का आपका पूर जाएगा, ठीक है। तो इसमें से आपको क्या रहेगा कि इसमें से भी आपको 50 नंबर का बनाना रहेगा, ठीक है। मान लीजिए कि 50 नंबर का अगर सामाजिक विज्ञान है तो आपको 40 लगभग बनाने रहेंगे। तो विषय पर निर्भर करता है कि आपका जो विषय है वो 80 मार्क्स का हो रहा है या 100 मार्क्स का हो रहा है, ठीक है। तो लघु उत्तरीय का आपको जो लघु उत्तरीय का बना लेने के बाद आपको दीर्घ उत्तरीय का भी बनाना है। ये नहीं कि लघु उत्तरीय बना दिए और दीर्घ उत्तरीय का नहीं बनाए तो आपके नंबर कट जाएंगे। प्रत्येक सेक्शन में से आपको प्रश्न उत्तर बनाने रहेंगे। देखिए क्या कहा गया है इसमें, ये बताया गया कि matric परीक्षा के हर प्रश्न पत्र में तीन सेक्शन होंगे। सही बात है जो हमने आपको बताया। छात्र को हर सेक्शन के प्रश्न पत्र का उत्तर देना है, मतलब कि जितने भी ऑब्जेक्टिव का देना है, लघु उत्तरीय का देना है, दीर्घ उत्तरीय का देना है। छात्र को हर सेक्शन का उत्तर देना होगा प्रश्न का। परीक्षार्थी अगर एक सेक्शन का उत्तर देते हैं और दूसरे का नहीं तो अंक कट जाएगा। मतलब कि एक एक सेक्शन का उत्तर दे दिए और मतलब लघु उत्तरीय का दे दिए और दीर्घ उत्तरीय का नहीं दिए तो आपका नंबर कट जाएगा, ये बताया जा रहा है। बिहार बोर्ड द्वारा matric परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र पैटर्न जारी कर दिया गया है। तो आपने जो भी मॉडल पेपर डाउनलोड किए होंगे या फिर इसका नोटिफिकेशन आप डाउनलोड किए होंगे बिहार बोर्ड matric परीक्षा के, तो उसका पैटर्न जारी कर दिया गया है। उसी के आधार पर आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। उसी के आधार पर जो मॉडल पेपर जारी किए गए हैं उतना ही क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो, लघु उत्तरीय हो, दीर्घ उत्तरीय हो, ठीक है। तो आपको इसमें बताया जाएगा कि इस इतना में से आपको इतना बनाना है, ठीक है। फिर क्या बताया गया कि छात्र बोर्ड वेबसाइट पर जाकर पैटर्न को देख सकते हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पहले सेक्शन में वस्तुनिष्ठ वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न रहेंगे, सही बात है। वही लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय के, के लिए अलग-अलग सेक्शन रहेंगे, तो ये हमने को बता दिया है। फिर क्या बताया गया है कि आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है 17 से 24 फरवरी के बीच, ठीक है, तो छात्र हित में बोर्ड द्वारा प्रश्न पत्र पैटर्न जारी किया गया है। पैटर्न से छात्रों को किस चैप्टर से किस तरह के प्रश्न आ सकते हैं इसकी जानकारी मिलेगी। इसके अलावा किस सेक्शन में कितने प्रश्न पत्र रहेंगे और कितने प्रश्न का जवाब देना है इसकी जानकारी भी मिलेगी। तो ये हमने आपको जानकारी दी कि प्रत्येक सेक्शन का आपको क्वेश्चन का आंसर लिखना है, ठीक है। और विषय कोड दिया रहेगा आपके क्वेश्चन पेपर पर, आपको ओ एम आर पर, और आंसर शीट इस पर आपको लिख देना है, ये भूल नहीं करना है, ठीक है। वैसे भी आप जब जहाँ पर आपका सेंटर पड़ेगा, एग्ज़ाम सेंटर, जहाँ वहाँ पर आप जाइएगा तो आपको इंस्ट्रक्शन दे दिए जाएंगे टीचर के द्वारा कि आपको कौन सा कागज़ पर क्या भरना है, ठीक है। तो दिक्कत की बात नहीं रहेगी। ठीक है दोस्तों, तो यही जानकारी देनी थी कि बिहार बोर्ड matric परीक्षा में हर प्रश्न पत्र पर रहेगा विषय कोड पैटर्न जारी। ठीक है दोस्तों, यही जानकारी देनी थी। धन्यवाद दोस्तों।